नर सेवा को ही नारायण सेवा माना जाता है। प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने पात्र होने के बावजूद अब शासकीय योजनाओं से वंचित लोगों की मदद के लिए सेवा कैंप तो लगाया ही, उन्होंने इस कैंप में आए लोगों की खुद मदद की। कई लोगों के आयुष्मान कार्ड बनवाए, सैकड़ों के पीएम शहरी गरीब आवास योजना में मकान के आवेदन कराए, वहीं पेंशन के लिए भटक रहे हजारों लोगों के पेंशन फॉर्म भी भरवाए। सी न्यूज से बातचीत में केंद्रीय मंत्री ने कहा कि 15 दिन बाद कैंप में आए आवेदनों की समीक्षा होगी। आवेदनों पर कार्यवाही न करने वाले अधिकारियों के खिलाफ कार्यवाही भी की जाएगी।
आज नगर निगम प्रांगण में सेवा कैंप लगाया गया है। केंद्रीय मंत्री प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल के द्वारा यहाँ 200 योजनाओं की जानकारी, उनका लाभ दिया जा रहा है। हमारे साथ खुद मंत्री जी यहाँ मौजूद हैं, जो सुबह 10 बजे से ही इस कैंप में लगातार लोगों की मदद कर रहे हैं, अधिकारियों को टैकल कर रहे हैं। इसके साथ ही जिनके पास प्रमाण पत्र नहीं है उनको प्रमाण पत्र बनवाने की जानकारी दे रहे हैं। हर स्टॉल पर वे घूम रहे हैं। सर, ये आपके मन में कैसे आया कि इतने सारे लोगों को एक साथ एक ही परिसर में आकर लाभ दिलाया जाए?
सुबह जब जनता से मिलते हैं तो जिसका जो काम होता है वही आएगा। कोई सड़क, कोई स्कूल, कोई बिजली, कोई पानी, कोई नाली, कोई खरंजा, कोई फाइनल रिपोर्ट, चार्जशीट, बंदूक का लाइसेंस, पासपोर्ट, राशन कार्ड। लेकिन गरीब लोग आते हैं विधवा पेंशन के लिए, दिव्यांग पेंशन के लिए, वृद्धावस्था पेंशन के लिए, आय प्रमाण पत्र, जात प्रमाण पत्र के लिए और ख़ासतौर से किसान सम्मान निधि के लिए, उज्ज्वला के लिए, प्रधानमंत्री शहरी आवास, ग्रामीण आवास, शौचालय, स्वनिधि योजनाएँ, कन्या सामूहिक विवाह योजना। तो मुझे ऐसा लगा कि हम 10-12 की रोज़ मदद कर पा रहे हैं। इसका मतलब है कि अभी भी समाज में विधवाएँ हैं, नियम में आती हैं लेकिन पेंशन नहीं है। जन्म से विकलांग हैं, नियम में आते हैं लेकिन प्रमाण पत्र नहीं है। साठ साल के हुए कई साल हो गए, आर्थिक स्थिति भी कमज़ोर है लेकिन पेंशन नहीं पा रहे हैं। किसान भी हैं लेकिन कुछ कमी है कागजों में, चौदह किसान सम्मान निधि की किस्तें नहीं पा पाए। भूमिहीन है, भवनहीन है तो भी भवनहीन है और ज़मीन है तो भी प्रधानमंत्री शहरी आवास। उसका कारण है लोगों को केंद्र और राज्य की सरकार की योजनाओं की जानकारी का कमी है और प्रचार प्रसार सरकार खूब करती है, प्रधानमंत्री मन की बात में कहते हैं, लेकिन जो लोग दो जून की रोटी के लिए हमेशा लड़ते हैं उनको योजनाएँ नहीं होती हैं। तो आज आगरा के इतिहास में पहली बार हम लोगों के प्रयास से एक ही प्रांगण में एक ही छत के नीचे यहाँ दसियों हज़ार से ऊपर लोग भी दो सौ प्रकार की योजनाओं के लिए आए हैं। और जैसे अब आय प्रमाण पत्र क्या है, ज़्यादातर लोग अशिक्षित आए हैं तो उनको समझ में नहीं आता है कि आय प्रमाण पत्र यहाँ मौके पे कोई नहीं दे सकता। जैसे मैं आपकी इनकम नहीं जानता हूँ कि विजय बघेल की इनकम क्या, आप मेरी नहीं जानते हो, तो कोई ऐसे नहीं बनाएगा। तो यहाँ आवेदन फिर भी उसका हो रहा है। यहाँ जाति प्रमाण पत्र यहाँ इसलिए नहीं मिल सकता कि उसकी भी वेरिफिकेशन होगा और तो पटवारी जाएगा, लेखपाल जाएंगे, दो तीन दिन में देंगे। लेकिन अगर कोई अपना आय प्रमाण पत्र लाया है, दो फोटो लाया है, बैंक की पासबुक लाया है और नॉर्म्स में आ रहा है, तो यहीं पर उसका स्वीकृत किया जा रहा है।
जैसे
करीब 200 लोग आज वो लोग थे जिनको जो दिव्यांग थे लेकिन प्रमाण पत्र नहीं था। एक मुझे विधवा मिली जो 12 साल से विधवा है, तो बारह दशामन एक सौ चवालीस पेंशन उसकी वंचित रही है, जबकि सब योग्यता। एक हमें छत्तीस साल का दिव्यांग मिला जो अठारह साल से पेंशन ले सकता था। तो ऐसे भी आए हैं कि दो साल का बच्चा है, उसको पेंशन चाहता है तो वो नहीं मिल पाती है। मेरा दुख यह है कि समस्त योग्यता रखने के बाद जो लोग वंचित हैं, वो मेरा कष्ट था, उसके निवारण हेतु आज ये कैंप लगाया गया जो पूरी तरह सफल है। केवल यहाँ पाँच सात आठ वो घूम रहे हैं जो धुप्पल में कराना चाहते हैं। अब उम्र छप्पन साल ये महिला लगातार बहस कर रही है, जबकि सरकार का नियम है कि साठ साल आप पेंशन है, छप्पन में नहीं मिल पाएगी।
मंत्री जी, कुछ भीड़ आयुष्मान पर ज़्यादा है और आयुष्मान में तमाम लोग वंचित हैं।
जी मुझे आज बहुत अच्छा लगा कि हमारी सबसे पॉपुलर स्कीम आयुष्मान योजना है और मैं तो अपने भाषणों में कहता हूँ कि अगर मुझसे राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में विजय बघेल ये पूछेंगे कि नंबर वन योजना क्या है तो मैं हमेशा आयुष्मान कहूँगा, क्योंकि गरीब लोग पचास रुपये, सत्तर, अस्सी, सौ रुपये का इलाज कराते हैं।
जो
हम सबको मरना है लेकिन इलाज के अभाव में नहीं मरेंगे। पाँच लाख प्रति व्यक्ति प्रति साल पूरे परिवार का इलाज हुआ करेगा, वो भी फाइव स्टार नुमा अस्पताल लाइक मेदांता। हमारे आगरा में सौ से ऊपर इनपैनल्ड अस्पताल हैं, सरकारी और प्राइवेट। इसमें शर्त यह है कि 2011 में एक जनगणना हुई थी जो सामाजिक और आर्थिक सर्वे हुआ था, उसमें नाम है तो उसका बनेगा। मैं खुद स्वीकार करता हूँ कि उसमें गरीब लोग दो चार परसेंट रह गए हैं और अमीर लोग शामिल हो गए हैं, लेकिन सरकार को कुछ बेस बनाना पड़ेगा, आधार आंकड़े लेने पड़ेंगे। अब सर मैं प्रधानमंत्री का धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने नया संशोधन कर दिया है कि यदि सूची में नाम नहीं है तो अंत्योदय कार्ड धारक हैं तो वो भी आयुष्मान कार्ड बनेगा। तीसरा ये कह दिया गया है कि वो जो ई श्रमिक कार्ड उनका होगा, वो निर्माण एवं संस्था वाली जो है उसमें। चौथा ये है कि अगर उज्ज्वला कार्ड धारक हैं, गैस, अच्छा ये भी तो नौ करोड़ है, आगरा में भी नब्बे हज़ार है, तो उनका भी आयुष्मान कार्ड बनाएगा। अब यहाँ पर अक्सर दो एक आध परसेंट आ रहे हैं जो ये कहते हैं आयुष्मान कार्ड कहाँ बन रहे हैं, वो बना ही नहीं रहे। 2011 में आपका नाम नहीं है, अंत्योदय में आपका नाम नहीं है, ई श्रमिक में आपका नाम नहीं है, और वो क्या आया है उज्ज्वला में नाम नहीं है, तो कंप्यूटर ही नहीं उठाएगा। कोई रिश्वत लेके भी इस काम को एक लाख की रिश्वत लेके भी बना ही नहीं पाएगा, क्योंकि सर्वर उसको टेकअप ही नहीं करेगा। इसलिए हम उत्तर प्रदेश सरकार से अनुरोध करेंगे भविष्य में कि वो एक अपना चाहें तो सर्वे करा लें, जो गरीब वंचित रह गए उनको और शामिल कर लें। भारत सरकार अपना पैसा देने को तैयार है और आज सुबह जब मैं यहाँ आया हूँ तब तक पाँच करोड़ बाईस लाख तीन सौ अठारह लोगों का आयुष्मान कार्ड में इलाज हो चुका है और सड़सठ हज़ार करोड़ खाते में पैसा जा चुका है और चौदह करोड़ लोग आज सुबह तक टेलीफोन के द्वारा ई संजीवनी में टेली परामर्श ले चुके हैं और टीबी उन्मूलन कार्यक्रम 2024 में रखा है। अब देश में एक भी टीबी पेशेंट ऐसा नहीं है निक्षय मित्रों ने उनको गोद ना लिया हो। मैंने भी चार लोगों को गोद लिया है। सिकल सेल उन्मूलन प्रधानमंत्री ने कह रखा है। और सबसे अच्छी बात मैं आपके माध्यम से कहना चाहूँगा कि अब जो प्राइवेट या सरकारी या मेडिकल कॉलेज या एम्स में इलाज कराने जाए तो आभा से जुड़े। आभा का मतलब है आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट। तब ये फाइलें, कागज़ फट गए, पानी पड़ गया, इसका कोई नहीं है। हाथ हिलाते हुए देश के किसी अस्पताल में जाओगे तो आभा में तुम्हारी पूरी हिस्ट्री निकल करके आ जाएगी और काउंटर पे लगने वाली लंबी लाइनें बंद हो जाएंगी। आभा में भी मैं बताते हुए हर्ष हो रहा है कि आभा में 45 करोड़ लोग अभी तक रजिस्टर्ड हो चुके हैं इस देश के। लेकिन प्राइवेट वाले ये ना सोचें कि हम उनकी प्राइवेसी में दखलंदाजी दे रहे हैं, ये हमारे बीच में और मरीज़ के बीच में और अस्पताल के बीच में रहेगा, उसका कहीं पे हम पब्लिक डोमेन में नहीं डालेंगे।
मंत्री जी, अनूठी पहल है ये, आज आपने शिविर लगाया, ये आगे भी लगेंगे, उनका पर्यवेक्षण कैसे होगा?
जब आप ये अभी पंद्रह दिन बाद हम सभी जितने विभाग आ जाएँ इनकी बैठक करेंगे, दिशा की बैठक करेंगे और कंप्लाइंस देखेंगे, और जो लोग कंप्लाइंस नहीं कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी करेंगे। जो कि जो प्रधानमंत्री की गरीब कल्याणकारी योजनाओं में चूना लगा रहा है वो हमारा दुश्मन है। जैसे अभी ये कह रहे हैं लिस्ट में नाम नहीं आ रहा, लिस्ट में नाम आएगा ही नहीं। 2011 में नहीं है तो हिंदुस्तान की धरती पर सुप्रीम कोर्ट ने कह रखा है कि हम लोग नाम ना घटा सकते हैं और ना बढ़ा सकते हैं। इतना सुनने के बावजूद इनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ा। पढ़े लिखे शर्टिंग किए हुए व्यक्ति हैं, शर्ट को अंदर डाले हैं पढ़े लिखे, लेकिन आ, नाम ना कोई जोड़ सकता ना कोई घटा सकता है। जिनका इस लिस्ट में नाम नहीं है वो अगली जनगणना की प्रतीक्षा करें।
तो ये अनूठा अनूठा जो कैंप है वो कैंप एक बार फिर लगेगा। पंद्रह दिन बाद यहाँ आए आवेदनों की मॉनिटरिंग होगी। उस मॉनिटरिंग में जो कोई भी अधिकारी अगर लापरवाही बरतता पाया जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी होगी, ऐसा प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि दसियों हज़ार लोग इस कैंप में आए हैं, उनमें से कितने लोग शासकीय मदद ले पाते हैं और सरकार की योजनाओं का लाभ उठा पाते हैं। नगर निगम से अपने साथी राकेश कनौजिया, अखिलेश दुबे और मनोज कुमार के साथ विजय बघेल, Sea News Agra.